चैनल पर। REET SST History की श्रृंखला में जो हमारा सातवां टॉपिक है वो है मुगल साम्राज्य। इसमें हम मुगल साम्राज्य से संबंधित प्रश्न और मुगल जो शासक है उनका राजपूत शासकों के साथ संबंध के संदर्भ में अध्ययन है वो करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चंस। तो आ, मुगल साम्राज्य से संबंधित प्रश्न है वो स्टार्ट करने वाले हैं। सबसे पहला प्रश्न है, बाबर ने भारत पर बाबर ने भारत पर, ये भारत है, मिसप्रिंट है थोड़ा सा, भारत पर प्रथम आक्रमण कब किया? 1504, 1519, 1520 या 1524? तो बाबर ने जो भारत पर पहला आक्रमण किया था, पहला आक्रमण वो 1519 में किया था। 1519 में बाजौर और मेरा को जीता था और दूसरा आक्रमण में उसने 1519 में ही किया था जिसमें पेशावर को जीता था। नेक्स्ट है, बाबर द्वारा तुर्की भाषा में लिखी गई तुजुक बाबरी का फारसी अनुवाद किसने किया था? अबुल फजल, अब्दुल रहीम खान खाना, फैजी और बंदायूनी। तो इसका जो तुजुक बाबरी का है वो अबुल फजल ने किया था। अबुल फजल है वह अकबर के दरबार में था और अकबर के नवरत्न में से एक था। नेक्स्ट प्रश्न है, किस युद्ध के पश्चात हुमायूं ने भारत छोड़ा था? किस युद्ध के पश्चात भारत ने हुमायूं हुमायूं ने भारत छोड़ा था? चौसा का युद्ध, बिलग्राम का युद्ध, दोहरिया का युद्ध या चुनार का युद्ध? तो बिलग्राम का युद्ध है, इसके बाद है, ध्यान रखना है जो बिलग्राम का युद्ध है इसके पश्चात है भारत छोड़ा था। इसे कन्नौज का युद्ध भी कहते हैं। यह 17 मार्च 1940 को लड़ा गया था। उसके बाद जो हुमायूं है उसने लगभग 15 वर्ष के लिए भारत है वो छोड़ दिया था। नेक्स्ट है, शेरशाह है यानी हुमायूं है चौसा के युद्ध में और बिलग्राम के युद्ध में शेरशाह से हारा था। तो उसके बाद शेरशाह का शासन आया था। तो शेरशाह के शासन में प्रांतीय भाग को क्या कहा जाता है? जी हाँ, ये प्रांत संबंधी प्रश्न है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है क्योंकि ऐसा जो है आने की संभावना है वो पूरी पूरी है, वो रहती है। तो आपको ये बताना है शेरशाह के प्रांतीय शेरशाह के शासन में प्रांतीय भाग को क्या कहा जाता था? सूबा, सरकार, परगना या फिर जिला?
तो इस समय प्रांत है उसको सूबा कहा जाता था, सूबा कहा जाता था। इस सूबे का जो अधिकारी है वह अमीन बंगाल होता था। प्रांत को सरकार में विभाजित किया जाता था, यानी प्रांत जो होता था वो सरकार में विभाजित होता था। सरकार परगनों में विभाजित होता था। सरकार एक प्रकार के जिले का ही रूप होता था, यानी जो सरकार है वो जिले का ही रूप होता था। तो प्रांतीय भाग को सूबा कहा जाता था। सूबा सरकार में और सरकार परगनों में विभाजित होता था। नेक्स्ट है, अकबर ने किसे खाने खाना की उपाधि दी थी? खाने खाना की उपाधि है वो अकबर ने किसे दी थी? तो मुबारक खां, बैरम खां, आसफ खां एवं आदम खां। तो खाने खाना की उपाधि है उन्होंने वजीर बैरम खां को दी थी। बैरम खां के पुत्र अब्दुल रहीम खाने खाना रहीम जी थे, उनके पास भी यह उपाधि थी। नेक्स्ट है, तो फ्रेंड्स हम जो सामाजिक विज्ञान के प्रश्न पढ़ रहे हैं यहाँ पर तो कुछ हम इंपॉर्टेंट प्रश्न इस प्रकार पढ़ रहे हैं जिससे आपकी तैयारी पूरी हो जाए। फिर भी कोई ऐसा है जो प्रश्नों के माध्यम से ही पूरी तैयारी करना चाहता है तो हमारे पास लगभग इन नौ टॉपिक के लगभग 500 प्लस क्वेश्चन है। जैसे कि ये प्रश्न है, अभी हम पढ़ रहे हैं मुगल साम्राज्य, तो मुगल साम्राज्य के 100 से भी ज़्यादा क्वेश्चन है वो उसके अंदर है। ये जो आपको दो रूपों में ये pdf मिलेगी, एक तो मिलेगा पेपर जिसमें आप प्रश्नों को हल कर सकते हैं कि भाई मेरा मुझे आता है कि नहीं। उसके बाद दूसरी है वो आंसर की, उसमें क्वेश्चन भी होंगे प्लस आंसर की भी होगी और डिस्क्रिप्शन में भी जो है वो आंसर दिया हुआ होगा। ये पाँच कहने को 500 क्वेश्चन की pdf है, लेकिन लगभग आपके हज़ार बारह सौ क्वेश्चन है इसमें क्लियर हो जाएंगे। इसके जो चार्ज है वो 49 रुपीज़ है। इसे प्राप्त करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में जो नंबर दिए हुए हैं उस पर Whatsapp कर सकते हो, आपको पेमेंट वगैरह की प्रोसेस है वो बता दी जाएगी। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन अकबर के नवरत्न में शामिल नहीं था? यानी अकबर के नवरत्न में कौन शामिल नहीं था? फैजी, हकीम हुमाम, भारमल, टोडरमल। तो इसमें जो है वो अकबर के जो नवरत्न है उसमें नौ व्यक्ति थे, उन नौ व्यक्ति के अंदर भारमल है वो नहीं था। नौ रत्न थे उनमें बीरबल था, मुल्ला दो प्याजा, फैजी, अब्दुल रहीम, मानसी है, टोडरमल, हकीम हुमाम, तानसेन और अबुल फजल थे। तो भारमल नहीं था। नेक्स्ट है, अकबर ने मनसबदारी व्यवस्था के आधार पर सैनिक संगठन कब से शुरू किया? यानी मनसबदारी, मनसबदारी व्यवस्था है सैनिकों की, इसमें जो है वो मनसब प्रदान कर दिया जाता था कि भाई यहाँ आपको इतने सैनिक है वो दिए जाते हैं, आपके ये अंडर में रहेंगे। तो 1575, 1565, 1585, 1560, इसका उत्तर है 1575। तो 1575 के अंदर मनसबदारी व्यवस्था शुरू की थी, उसके बाद में इसमें जात और सवार आदि पद भी बना दिए थे। नेक्स्ट है, कौन सा तथ्य अकबर के संदर्भ में सही नहीं है? अंतिम विजय असीरगढ़ दुर्ग में प्राप्त की थी, यानी असीर दुर्ग गढ़ है उसको जीतकर अंतिम विजय प्राप्त की थी। तानसेन को कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि दी थी। जलाली व दाम सोने के सिक्के चलाए थे। 1605 में मृत्यु व सिकंदरा में दफनाया गया। तो इसमें जो सत्य नहीं है वो ये है कि इन्होंने जो सिक्के चलाए थे जलाली और दाम, वो सोने के नहीं थे। जलाली है वो तो चांदी का सिक्का था और जो दाम है वह तांबे का सिक्का था, यानी दोनों ही सोने के नहीं थे। संसब व इलाही नामक सोने के सिक्के हैं वो चलाई थी। जब अकबर ने अपनी अंतिम वजह है, महत्वपूर्ण कुछ बता रहा हूँ, असीरगढ़ दुर्ग में प्राप्त की थी, तो असीरगढ़ का दरवाजा है वो सोने की चाबी से खोला गया था। तानसेन को इन्होंने कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि दी ही थी। तो तानसेन है वो अकबर का जो है वो संगीतकार था, जिसका मूल नाम है वो रामतनु पांडे था। इसे अकबर ने जो है वो यह उपाधि प्रदान की थी। नेक्स्ट है नसीरुद्दीन मोहम्मद जहां, जहांगीर बादशाह गाजी, यानी जहांगीर जो है वो इस नाम से शासक बना था, ने 1605 ईस्वी में सम्राट बनकर कितनी घोषणाएं की थी? सम्राट बना था तो उसने कितनी घोषणाएं की थी? सात, नौ, ग्यारह, बारह। तो बारह घोषणाएं हैं वो की थी। जैसे नशीले पदार्थ की बिक्री बंद कर दी थी, रविवार को पशुवध निषेध कर दिया था, क्योंकि इनका रविवार को अकबर का और इसका जहांगीर का जन्मदिन है वो आता था इसलिए, और साथ ही भूमि पर जबरन अधिकार है वो रोक दिया था। जहांगीर के जो शिक्षक थे वो बैरम खां के पुत्र अब्दुल रहीम खान खाना थे, जो कि रहीम दास जी के नाम से हम जिन्हें जानते हैं। इत्र का आविष्कारक कौन थी? इत्र का आविष्कारक कौन थी? असमत बेगम, हमीदा बेगम, माहम अंगा, नूरजहां। इत्र की जो आविष्कारक थी वो नूरजहां की माँ थी। नूरजहां की माँ असमत बेगम। असमत बेगम है, उसने गुलाब के फूलों से जो है वो इत्र बनाने का आविष्कार किया था। शायद अन्ना सागर झील के पास है, उन्होंने इसका जो है परफ्यूम बनाया था। नेक्स्ट है, मुमताज महल का मूल नाम क्या था? जगत गोसाई, अर्जुमंद बानो, असमत बेगम, बेगम बानो। तो इसका मूल नाम था वो था अर्जुमंद बानो। यह अर्जुमंद बानो बेगम नाम था। यह आसिफ खां की पुत्री थी। आसिफ खां है वो दरबारी था। नेक्स्ट है, शाहजहां कालीन उत्तराधिकारी युद्ध नहीं था, यानी ऐसा उत्तराधिकारी युद्ध जो शाहजहां के काल में नहीं हुआ था। बहादुरगढ़ का युद्ध, धर्मत का युग, सामूगढ़ का युग और सहदरी का युग। तो जो बहादुरपुर का युद्ध है वह शाहजहां कालीन ही था। यह शाह सूजा द्वारा सोलह सौ अड़सठ में लड़ा गया था। धर्मत का युद्ध है वो भी शाहजहां कालीन ही था, औरंगजेब और मुराद ने जीता था। सामूगढ़ का युद्ध है वो भी शाहजहां कालीन था, वो भी मुराद वगैरह ने जीता था। जबकि शाहदरी का युद्ध है, शाहदरी का जो युद्ध है ऐसा कोई युद्ध नहीं था, तो ये इसका उत्तर होगा। नेक्स्ट है, किस मुगल शासक के काल में सर्वाधिक हिंदू उत्तराधिकारियों की नियुक्ति है वो की गई थी? तो इसमें जो है अकबर, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब। तो ये महत्वपूर्ण बात है कि सबसे कट्टर था वो औरंगजेब था और उसी के काल में सबसे ज़्यादा हिंदू अधिकारियों की नियुक्ति है वो की गई थी। औरंगजेब को जिंदा पीर भी कहा जाता है या शाही दरवेश भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, औरंगजेब ने मथुरा के किस मंदिर को तोड़ा था? औरंगजेब ने मथुरा के एक मंदिर को तोड़ा था, केशव मंदिर, विश्वनाथ मंदिर, सोमनाथ मंदिर या सभी? तो मथुरा के किस मंदिर को तोड़ा था? तो मंदिर तो उसने लगभग सभी तोड़े थे, लेकिन मथुरा में जो मंदिर था वो था केशव मंदिर। बनारस के अंदर विश्वनाथ मंदिर था, सोमनाथ मंदिर है वो पाटन के अंदर था, इसने सारे तोड़े थे, लेकिन मथुरा में केशव मंदिर है वो तोड़ा था, ये ध्यान में रखना है। सोलह सौ तिरसठ में किस शासक ने सती प्रथा पर रोक लगाई थी? सोलह सौ तिरसठ में किस शासक ने सती प्रथा पर रोक लगाई थी? तो इसमें अकबर, शाहजहां, जहांगीर और औरंगजेब। तो औरंगजेब ने सती प्रथा पर है वो रोक लगाई थी सन सोलह सौ तिरसठ के अंदर। सोलह सौ अड़सठ में हिंदू त्योहारों पर भी इसने रोक लगा दी थी। झरोखा दर्शन और तुलादान प्रथा को भी इसने समाप्त कर दिया था। नेक्स्ट है, जॉन सरमन के नेतृत्व में ईस्ट इंडिया कंपनी का दल किस शासक के समय भारत आया था? बहादुर शाह प्रथम, जहांदार शाह, फर्रुख सियर और मोहम्मद शाह। तो फर्रुख सियर है उसके शासनकाल में जो है वो जॉन सरमन के नेतृत्व में जो है वह ईस्ट इंडिया कंपनी का दल आया था। इसने क्या किया था, जो हेलमिटन था एक डॉक्टर, इसने इसका इलाज किया था और इससे खुश होकर काफ़ी दिनों तक उनको रखा भी था यहाँ पर। किसके शासनकाल में नादिर शाह का आक्रमण हुआ था? किसके के शासनकाल में नादिर शाह का आक्रमण हुआ था? बहादुर शाह प्रथम, जहांदार शाह, फर्रुख सियर और मोहम्मद शाह।
तो जो आक्रमण हुआ था सन सत्रह सौ उनचालीस में, उस समय जो भारत का मुगल सम्राट था वो मोहम्मद शाह था। नेक्स्ट है नेक्स्ट है मुगल प्रांतीय प्रशासन से संबंधित अधिकारी नहीं है। कौन सा अधिकारी है? वह मुगल प्रांतीय प्रशासन से संबंधित नहीं है। दीवान, वित्त अधिकारी, बख्शी, सैन्य अधिकारी, वाकिया नवीस, गुप्तचर या फिर फौजदार कानून संबंधी। तो फौजदार है वो जिला या सरकार का अधिकारी था, ये अपने को ध्यान में रखना है। फौजदार है वो जिला या फिर सरकार का अधिकारी था। अमल गुजार लगान वसूली का अधिकारी था। खजानदार जिले का अन्य अधिकारी था और यहाँ इस समय प्रांत है वो सूबा कहलाता था। तो इसके अंतर्गत अपने को ध्यान में रखना है, फौजदार कानून संबंधी नहीं था, बल्कि फौजदार है वह जिला सरकार का अधिकारी था, जिला या सरकार का अधिकारी था, जिसे फौजदार के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट है, मुगल कालीन सेना कितने भागों में थी? मुगल कालीन सेना है उसे कितने भागों में बांटा गया था? चार, छः, आठ, दस। तो मुगल कालीन सेना है वो चार, छः, आठ या दस कितने भागों में विभक्त थी? तो मुगल कालीन सेना है वो चार भागों में विभक्त थी। आहदी सेना, दाखिला सेना, मनसबदारी या फिर राजाओं के अधीन सेना, इन चार भागों में इसको है वो बांटा गया था। नेक्स्ट है, खानवा का युद्ध कब हुआ था? फरवरी 1527, अप्रैल 1527, मार्च 1527 और जनवरी 1527। तो 17 मार्च 1527 है उस समय खानवा का युद्ध हुआ था। बयाना के पास खानवा भरतपुर में है, जिसमें बाबर ने राणा सांगा को हराया था। हल्दी घाटी के युद्ध में मानसिंह को मुख्य सेनापति बनाने पर किसने युद्ध में जाने से मना कर दिया? क्योंकि यह हिंदू सेनापति था और कई मुस्लिम सेनापति है वो ऐसा नहीं चाहते थे कि कोई हिंदू सेनापतित्व के अंडर में वह सेनापति बने। तो नकीब खां था, आसफ खां, बंदायूनी या हुसैन खां नहीं, बल्कि नकीब खां था। नकीब खां ने है वो ऐसे सेनापतित्व से क्या कर दिया था, मना कर दिया था। इस समय कट्टरता इतनी थी फ्रेंड्स कि जैसे नकीब खां ने मना कर दिया था, तो ऐसे सेनापतित्व के होते हुए भी मानसिंह काफ़ी जाना माना सेनापति था, फिर भी इसने क्या कर दिया था, मना कर दिया था। नेक्स्ट प्रश्न है, मुगलों की ओर से कौन सा हाथी हल्दी घाटी के युद्ध में नहीं था? यानी कौन सा हाथी था जो मुगलों की ओर से हल्दी घाटी के युद्ध में नहीं था? गजमुक्ता व मर्दाना, गजराज व रणमंदर, लूणा व पीर प्रसाद या सभी।
तो अपने को एक ध्यान में रखना है, लूणा और पीर प्रसाद। लूणा और राम प्रसाद है वह राणा प्रताप के हाथी थे। राम प्रसाद है उसी का नाम है वो युद्ध के पश्चात है पीर प्रसाद रखा गया, क्योंकि यह मुगल सेनापति हुसैन खान ने राणा की सेना से छीन लिया था, जिसके बाद इसका नाम बदल दिया गया। नेक्स्ट है, अब्दुल रहीम खान खाना ने मेवाड़ पर कब आक्रमण किया था? अब्दुल रहीम खान खाना है पंद्रह सौ छिहत्तर, पंद्रह सौ अठहत्तर, पंद्रह सौ अस्सी या पंद्रह सौ सतहत्तर। तो पंद्रह सौ अस्सी में आक्रमण किया था। उसने अपने परिवार के साथ को है वो शेरपुर में छोड़ा था, जिसको परिवार ने परिवार को जो है वो अमर सिंह महाराणा प्रताप के बेटे ने बंदी बना लिया था, लेकिन महाराणा प्रताप की उदारता के कारण महाराणा प्रताप ने अमर सिंह को उसके परिवार को छोड़ने का आदेश दिया था, जिससे अब्दुल रहीम काफ़ी प्रभावित हुआ था। मानसिंह कितनी वर्ष की आयु में मुगल सेवा में चला गया था? बारह वर्ष, चौदह वर्ष, सोलह वर्ष या पंद्रह वर्ष? तो मानसी है वो बारह वर्ष की आयु में सन पंद्रह सौ बासठ में है वो मुगल सेवा में चला गया था। सो मृत्यु तक सोलह सौ चौदह तक वह अकबर की सेवा में रहा था। इसने अकबर और जहांगीर दोनों की सेवा है वो की थी। नेक्स्ट है, जहांगीर और मानसिंह को कहाँ की सूबेदारी, जहांगीर ने मानसिंह को कहाँ की सूबेदारी प्रदान की थी? बंगाल, हाड़ीपुर, बिहार, एलिचपुरा। तो बंगाल की सूबेदारी है वो प्रदान की थी, लेकिन जल्द ही उसे बंगाल से बुला लिया गया और दक्षिण में भेज दिया गया था। तो अपने को ध्यान में रखना है, बंगाल की सूबेदारी प्राप्त की थी। जबकि जो एलिचपुरा है, एलिचपुरा वो स्थान है जहां महाराष्ट्र के अंदर जहां पर मानसिंह की मृत्यु हुई थी, जबकि हाड़ीपुरा वो स्थान है जहां पर उसकी छतरी बनी हुई है। तो फ्रेंड्स ये थे मुगल कालीन कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जिससे आप अपने तैयारी का अंदाज़ा है वो लगा सकते हैं। इससे है आपकी तैयारी कैसी है तो उसके संदर्भ में आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो ये प्रश्न आपको कैसे लगे ज़रूर बताइए। हाँ, सौ प्लस की यदि सौ प्लस क्वेश्चन से ज़्यादा की pdf प्राप्त करनी है तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं। धन्यवाद।